कल रक्षा मामलों की संसदीय समिति की बैठक हुई थी, जिसमें जमकर हंगामा हुआ और पूर्व कांग्रेस अध्यक्ष राहुल गांधी समेत दो और सांसदों ने बैठक का बहिष्कार किया था, जिसके बाद अब राहुल गांधी ने संसदीय समिति की कार्रवाई पर सवाल उठाते हुए लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को चिट्ठी लिखी है। तो क्या लिखा है राहुल गांधी ने चिट्ठी में, आइए बताते हैं इस रिपोर्ट में।
कल संसदीय समिति की बैठक बुलाई गई थी, जिसमें जवानों की वर्दी को लेकर चर्चा हो रही थी। बिपिन रावत कमेटी के सदस्यों को यूनिफॉर्म के बारे में जानकारी दे रहे थे। उस समय राहुल गांधी ने सवाल किए कि आखिर देश की तैयारी लद्दाख में क्या है, चीन के खिलाफ हमारी क्या रणनीति है, इस पर चर्चा हो, लेकिन उन्हें बोलने की अनुमति नहीं दी गई। जिसके बाद राहुल गांधी ने बैठक से वॉकआउट कर दिया। लेकिन अब राहुल गांधी ने बैठक में बोलने का मौका न देने को लेकर लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला को पत्र लिखा है। राहुल गांधी ने लिखा है कि सदस्यों को मुद्दा उठाने का अधिकार है। चिट्ठी में राहुल गांधी ने कहा कि संसदीय समिति का सदस्य होने के नाते उनको ये अधिकार है कि वो कोई मुद्दा उठा सके, मगर किसी एक मेंबर को बोलने की अनुमति ही नहीं दी जाए, ये गैर लोकतांत्रिक है और उनके अधिकारों का हनन है। कांग्रेस पार्टी ने भी राहुल की बात का समर्थन करते हुए कहा कि समिति के चेयरमैन ने राहुल गांधी को बोलने नहीं दिया, जिसके बाद उनके पास कोई और उपाय नहीं रह गया था। DBLIVE ki report.